परिक्षेपण माध्यम के आधार पर भी कोलाइड तंत्र के अलग-अलग नाम दिए जाते हैं। जैसे कि यदि परिक्षेपण माध्यम जल होता है तो उससे बने हुए कोलाइड को हम एक्वासॉल या फिर हाइड्रोसॉल कहते हैं। इसी तरह से यदि परिक्षेपण माध्यम अल्कोहल होता है तो उसे हम एल्कोसॉल कहते हैं। यदि परिक्षेपण माध्यम बेंजीन होता है तो उसे बेंजोसॉल कहा जाता है। और इसी तरह यदि परिक्षेपण माध्यम हवा है, एयर है, तो उसे हम एरोसॉल कहते हैं। तो इस आधार पर हम परिक्षेपण माध्यम के आधार पर भी इन्हें भिन्न-भिन्न नाम दे सकते हैं। अगला जो कोलाइडों का वर्गीकृत करने का आधार है वह है परिक्षिप्त प्रावस्था तथा परिक्षेपण माध्यम के बीच होने वाली अन्योन्य क्रिया के आधार पर। और इस आधार पर हम कोलाइडों को दो भागों में बांटते हैं, दो रूपों में वर्गीकृत करते हैं। पहला है द्रवरागी कोलाइड या जिसे हम कहते हैं लायोफिलिक कोलाइड। द्रवरागी या द्रवरागी शब्द का जो अर्थ होता है वह होता है द्रव से स्नेह करने वाला, यानी कि इस प्रकार का जो कोलाइड तंत्र होता है उसमें जो परिक्षिप्त प्रावस्था होती है वह परिक्षेपण माध्यम यानी कि विलायक के प्रति यहाँ पर स्नेह रखती है। जैसे ही उनके साथ इनको मिलाया जाता है तुरंत कोलाइड तंत्र का निर्माण हो जाता है। जैसे कि मैंने उदाहरण में बताया कि इस प्रकार का जो कोलाइड तंत्र है वह हम गोंद से तैयार कर सकते हैं, गोंद को पानी में मिलाकर तैयार कर सकते हैं, या फिर स्टार्च को गर्म पानी के साथ गर्म करके हम तैयार कर सकते हैं। इसी तरह प्रोटीन, एंजाइम या फिर अंडे का एल्ब्यूमिन, इसका भी कोलाइड तंत्र जो होता है वह द्रव स्नेही कोलाइड तंत्र के अंतर्गत आता है। दूसरी प्रकार का जो कोलाइड तंत्र है इसमें वह है द्रव विरागी कोलाइड तंत्र या जिसे हम कहते हैं लायोफोबिक कोलाइड तंत्र। द्रव विरागी से तात्पर्य यह है कि विलायक से घृणा करने वाला, यानी कि इसमें जो परिक्षिप्त प्रावस्था होती है और जो परिक्षेपण माध्यम होता है इनके बीच किसी भी प्रकार का स्नेह नहीं होता, ये एक दूसरे को प्रतिकर्षित करते हैं और इस वजह से इन्हें बनाने के लिए ये आसानी से केवल मिलाने पर आप, आपस में मिलाने पर ये नहीं बनते हैं और इनको बनाने के लिए हमें विशेष तकनीकों का उपयोग करना पड़ता है। बहुत सारे जो धातुएं होती हैं, सिल्वर, गोल्ड, प्लैटिनम, इनके जो कोलाइड होते हैं वो इसी प्रकार के उदाहरण के अंतर्गत आते हैं। इसके अलावा धातुओं के सल्फाइड जैसे कि कैडमियम सल्फाइड, मरकरी के सल्फाइड, इनका जो कोलाइड बनता है वो भी द्रव विरागी लायोफोबिक कोलाइड के अंतर्गत आता है। इसके अलावा कुछ धातुओं के हाइड्रोक्साइड हैं जैसे कि एल्यूमिनियम का हाइड्रोक्साइड या फिर आयरन का हाइड्रोक्साइड, ये भी द्रव विरागी कोलाइड के अंतर्गत आते हैं। तो आइए अब हम देखते हैं कि द्रव रागी कोलाइड और द्रव विरागी कोलाइड यानी कि लायोफिलिक और लायोफोबिक कोलाइड में मुख्य रूप से कौन-कौन से अंतर होते हैं। सबसे पहले देखते हैं द्रव स्नेही कोलाइडों के गुण। द्रव स्नेही कोलाइड जैसे कि हमने पहले ही जाना, ये परिक्षेपण माध्यम के प्रति आकर्षण रखते हैं और इसलिए जैसे ही इन्हें परिक्षेपण माध्यम में मिलाया जाता है ये आसानी से बन जाते हैं, यानी कि ये सीधे ही मिलाने पर बन जाते हैं। इसके बाद हम देखें कि जो द्रवस्नेही कोलाइड होते हैं उन पर या तो बहुत कम चार्ज होता है या फिर चार्ज नहीं पाया जाता है। तीसरा जो गुण है वो ये कि इनके कण चूंकि ये द्रव के प्रति स्नेह रखते हैं और इसीलिए यदि ये जल में कोलाइड तंत्र बनता है तो इनका जल योजन हो जाता है, यानी कि इनका हाइड्रेशन होता है, यानी कि जल जो कोलाइड के कण होते हैं उसके चारों ओर जल के अणुओं का जल योजन होता है। इसके बाद हम देखें कि जब ये कोलाइड तंत्र तैयार होता है तो जो कोलाइड तंत्र की थिकनेस होती है या श्यानता होती है वह परिक्षेपण माध्यम की तुलना में अधिक होती है। इसके बाद हम देखें कि जो ये स्थायी प्रकार के होते हैं, द्रव स्नेही जो कोलाइड होते हैं, सबसे ज़्यादा जो महत्वपूर्ण गुण है वो है इनका स्थायित्व, और इसीलिए यदि इनमें थोड़ी सी कोलाइड विद्युत अपघट्य की मात्रा मिलाई जाती है तो ये आसानी से अवक्षेपित नहीं होते हैं, यानी कि इसमें काफ़ी विद्युत अपघट्य जब मिलाया जाता है तब भी तभी जाकर ये अवक्षेपित होते हैं। इसके अलावा जो महत्वपूर्ण गुण है द्रव स्नेही कोलाइडों का वह है उत्क्रमणीयता, यानी कि ये उत्क्रमणीय होते हैं। यदि हमारे पास द्रव स्नेही कोलाइड है, जैसे उदाहरण के लिए हमने स्टार्च का कोलाइड लिया है, यदि हम इसको फिर से रखें और इसे इवोपरेट करें, यानी कि इसमें जो परिक्षेपण माध्यम है ये पूरा वाष्पीकृत होकर अलग हो जाए और हमारे पास सिर्फ परिक्षेपण परिक्षेपण प्रावस्था बचती है, तो उसके बाद यदि हम इसमें फिर से परिक्षेपण माध्यम को मिला दें तो हमें फिर से कोलाइड तंत्र प्राप्त हो जाता है। तो यानी कि एक बार जो कोलाइड तंत्र नष्ट हो जाने के बाद पुनः हमें कोलाइड तंत्र प्राप्त हो जाता है। तो ये उत्क्रमणीय प्रकार के होते हैं।
इसी प्रकार देखा जाए तो ये ज़्यादातर टिंडल इफेक्ट नहीं दिखाते हैं। इसके अलावा चूँकि इसमें चार्ज कम होता है या नहीं होता है तो ये कैथोड या एनोड यदि इन पर इलेक्ट्रिक क्षेत्र या इनके चारों ओर अप्लाई किया जाए तो ये एनोड या कैथोड की ओर ज़्यादातर मूव नहीं करते हैं। अब इसके बाद हम देखते हैं द्रव विरोधी कोलाइड के गुणों को। तो जैसे कि हमने देखा ये परिक्षेपण माध्यम के प्रति घृणा रखते हैं, है ना, उनके प्रति किसी प्रकार का इसमें इंटरेक्शन नहीं होता है और इसीलिए ये आसानी से नहीं बनते हैं और इनको बनाने के लिए हमें अलग-अलग प्रकार की विशेष तकनीकों का उपयोग करना पड़ता है। इसके अलावा देखें कि इनमें स्पष्ट रूप से चार्ज पाए जाते हैं, ये धनात्मक होंगे या फिर ऋणात्मक होते हैं, यानी कि ये स्पष्ट इनमें चार्ज पाया जाता है। इसके बाद हम देखें कि जो इनकी श्यानता है उतनी ज़्यादा नहीं होती है, ये लगभग लगभग जैसा परिक्षेपण माध्यम की श्यानता होती है वैसे ही इनकी द्रव विरोधी जो कोलाइड बनने के बाद भी इसकी श्यानता लगभग वही होती है। इसके बाद हम देखें कि ये अस्थायी होते हैं और अस्थायी होने की वजह से इनमें यदि विद्युत अपघट्य की थोड़ी सी भी मात्रा मिला दी जाए तो ये तुरंत स्कंदित हो जाते हैं, अवक्षेपित हो जाते हैं, यानी कि जो कोलाइड तंत्र है वह समाप्त हो जाता है। और इसके बाद आता है अनुत्क्रमणीयता, है ना, क्योंकि हमने पहले ही कहा ये अस्थायी प्रकार के होते हैं और इसीलिए एक बार यदि कोलाइड सिस्टम नष्ट हो जाता है, यदि तंत्र समाप्त हो जाता है, तो इन्हें बनाने के लिए हमें फिर से वही पूरी प्रोसेस को यानी कि विशेष तकनीकों का इस्तेमाल करना पड़ता है। ये आसानी से हमें फिर से यदि परिक्षेपण माध्यम मिला दिया जाए तो प्राप्त हो जाए, ऐसा नहीं होता है। इसके बाद हम देखें ये कोलाइडों के जो विशेष गुण हैं, टिंडल इफेक्ट, ब्राउनियन मोशन, ये स्पष्ट रूप से हमें दर्शाते हैं। इसके बाद हम देखें कि चूंकि इन पे चार्ज पाए जाते हैं, या तो ये धनावेशित होंगे या ऋणावेशित होंगे, और इसीलिए यदि इस द्रव विरोधी कोलाइड के चारों ओर यदि हम इलेक्ट्रिक फील्ड लगाते हैं, विद्युत क्षेत्र लगाते हैं, तो ये यदि इन पर धनावेश होता है तो ये कैथोड की तरफ, ऋणावेश वाले इलेक्ट्रोड की तरफ, और यदि इन पर ऋणावेश होता है तो ये एनोड यानी कि धन आवेश वाले इलेक्ट्रोड की ओर गति करते हैं। तो इस तरह से हम देखें कि द्रव स्नेही कोलाइड और द्रव विरोधी कोलाइड एक दूसरे से काफी अंतर रखते हैं। इसके बाद हम देखें जो कोलाइड तंत्र का और भी प्रकार है, जैसे कि हमने देखा चार्ज के आधार पर, तो चार्ज के आधार पर भी हम कोलाइड तंत्रों को दो भागों में बांट सकते हैं, धनात्मक कोलाइड या ऋणात्मक कोलाइड। और जैसे कि हमने देखा जितने भी मेटल के ऑक्साइड्स या हाइड्रोक्साइड्स होते हैं, है ना, ये आ, कुछ जैसे कि यहाँ पर हम देखें टिन का ऑक्साइड हुआ, आयरन का ऑक्साइड हुआ, या फिर इसके पहले हमने उदाहरण देखा है एल्यूमिनियम के हाइड्रोक्साइड या आयरन के हाइड्रोक्साइड, यानी कि धातुओं के ऑक्साइड या हाइड्रोक्साइड जो होते हैं वह धनात्मक प्रकार के कोलाइड होते हैं। इनके जो कोलाइड कण हैं उन पे धन आवेश पाया जाता है। दूसरे प्रकार का जो कोलाइड है वह है ऋणात्मक कोलाइड या ऋणावेशित कोलाइड जिसे हम कहेंगे। इनमें आते हैं मुख्य रूप से आपके धातुओं के कोलाइड, धात्विक सॉल, जैसे कि सिल्वर, गोल्ड, प्लेटिनम, कॉपर, इनके सॉल इसके अंतर्गत आते हैं। इसके अलावा हम देखें धातुओं के जो सल्फाइड हैं, कैडमियम सल्फाइड या फिर मर्क्यूरिक का सल्फाइड, ये भी ऋणात्मक सॉल के अंतर्गत आते हैं। तो ये चीज़ें हमें ध्यान में रखनी होती है। इसके अलावा हम देखें जो कुछ नेचुरल चीज़ें, प्राकृतिक चीज़ें हैं, जैसे कि रक्त हुआ, मिट्टी हुई, या फिर जो अशुद्धियाँ होती हैं, जैसे सीवेज या इसमें पाई जाने वाली जो अशुद्धियाँ होती हैं, या हम देखें नदी में जो विभिन्न प्रकार की अशुद्धियाँ होती हैं, इनमें ऋणात्मक सॉल पाया जाता है। इसके अलावा ऋणात्मक सॉल के ये उदाहरण हैं। और इसी प्रकार हम देखें जो स्टार्च का कोलाइड होता है या चारकोल का कोलाइड होगा, ये भी ऋणात्मक प्रकार के सॉल होते हैं। अगला आधार जो है कोलाइड तंत्र को वर्गीकृत करने का, वह है परिक्षिप्त प्रावस्था के कणों के प्रकार के आधार पर, यानी कि परिक्षिप्त प्रावस्था किस किस रूप में उपस्थित है। इसमें सबसे पहला जो प्रकार आता है वह है बहुआण्विक कोलाइड, या जिसे हम कहेंगे मल्टी मॉलिक्यूलर कोलाइड। जैसे कि नाम से स्पष्ट है, इसमें जो कोलाइड कण होगा वो अकेला कोलाइड कण कोलाइडल रेंज के आकार का नहीं होता है। ऐसी स्थिति में बहुत सारे ऐसे अणु या परमाणु आपस में मिलकर इकट्ठे होते जाते हैं, संकलित होते जाते हैं और एक पुंज का निर्माण कर लेते हैं, और ये जो आकार बनकर तैयार होता है वह कोलाइड रेंज में आ जाता है। उदाहरण के लिए जो गोल्ड का सॉल होता है वह इसी कोल के भिन्न प्रकार के साल होते हैं जो इसके अंतर्गत आते हैं। इसी प्रकार हम देखें सल्फर का सॉल।
सल्फर के एक अणु में हम देखें एस एट, यानी कि एक इसका जो एक अणु होता है एस एट बहुपरमाणुक अणु है, इसके लगभग 100 से 1000 तक के अणु आपस में मिलकर जाते हैं, तब एक कोलाइड तंत्र या कोलाइड साइज के कण का निर्माण होता है। तो इस प्रकार हम देखते हैं, इस प्रकार का जो कोलाइड तंत्र होता है उसे हम कहते हैं बहुआण्विक कोलाइड, क्योंकि इसमें कोलाइड कण बहुत सारे अणुओं के संकुलन से बना हुआ होता है। दूसरा इसमें प्रकार आता है बृहद आणविक कोलाइड, या जिसे हम कहते हैं मैक्रोमोलिकुलर कोलाइड। इसमें अकेला एक अणु ही कोलाइड रेंज का होता है, यानी कि उसका आकार एक नैनोमीटर से एक हज़ार नैनोमीटर के आकार का होता है। अब जो मैक्रोमोलिक्यूल्स या जिसे हम कहते हैं बृहद आणविक कोलाइड, तो बृहद अणु किसे कहा जाता है? जनरली हम इसके जो लेते हैं वो होते हैं या तो पॉलीमर्स या फिर होते हैं बायोमोलिक्यूल्स। तो आपके प्रोटीन, सेलुलोज, एंजाइम्स या फिर कुछ मानव निर्मित जो पॉलीमर्स होते हैं जैसे कि पॉलीथीन, नाइलॉन, पॉलीस्टाइरीन या फिर जो संश्लेषित रबड़ होता है वह इसके अंतर्गत आता है। तो इसमें जो अकेला अणु होता है, जैसे प्रोटीन हम ले लें तो प्रोटीन का अकेला अणु होता है वो इस आकार का होता है कि उसे सीधे कोलाइड तंत्र उसे इसको डिसॉल्व करके पानी में घोलकर हम इसका कोलाइड तंत्र प्राप्त कर सकते हैं। तीसरे प्रकार का जो कोलाइड तंत्र है वह है सहचरी कोलाइड, या जिसे हम कहते हैं एसोसिएटेड कोलाइड, या जिसका एक और नाम दिया जाता है वह है मिसल। तो जो एसोसिएटेड कोलाइड होते हैं, इस प्रकार का जो कोलाइड कण होते हैं या कोलाइड सिस्टम होता है, उसमें ये कम सांद्रता होने पर ये एक प्रबल विद्युत अपघट्ट की भांति व्यवहार करते हैं। लेकिन जब इनकी सांद्रता, कोलाइड में इनकी सांद्रता एक सीमा से अधिक हो जाती है, वैसे ही ये आपस में मिलकर एक पुंज का निर्माण, मिसल का निर्माण करते हैं और एक कोलाइड तंत्र अचानक बन जाता है। तो इस प्रकार का जो कोलाइड तंत्र है वह सहचरी कोलाइड तंत्र या एसोसिएटेड कोलाइड तंत्र कहलाता है। इस प्रकार का जो कोलाइड तंत्र का निर्माण करते हैं वो प्रायः आपके सोप, साबुन या फिर जो संश्लेषित अपमार्जक डिटर्जेंट्स होते हैं वो इस प्रकार के कोलाइड का निर्माण करते हैं।
और इस प्रकार का जो कोलाइड है उसके बनने के लिए एक निश्चित ताप की आवश्यकता होती है। उससे नीचे ताप पर कोलाइड तंत्र का निर्माण नहीं होता है और इस निश्चित ताप को क्राफ्ट ताप कहा जाता है। साथ ही साथ जो कोलाइड के कण हैं उनकी सांद्रता भी एक निश्चित सांद्रता से अधिक होनी चाहिए और ये एक निश्चित जो सांद्रता होती है उसे हम क्रांतिक मिसल सांद्रता या सीएमसी कहते हैं। इस सांद्रता के नीचे यदि कोलाइड कणों की सांद्रता होती है तो वो एक केवल प्रबल विद्युत अपघट्य की भांति व्यवहार करते हैं, लेकिन यदि इसकी सांद्रता सीएमसी से अधिक है तो वह कोलाइड तंत्र का निर्माण कर लेते हैं। यदि हम साबुन या अपमार्जक के लिए देखें तो इनकी कोलाइड तंत्र या मिसल के निर्माण के लिए जो सांद्रता होती है वह 10 की घात ऋण चार से 10 की घात ऋण तीन मोल पर लीटर सांद्रता की आवश्यकता होती है। इसी तरह से हम यहाँ पर देखें कि जो मिसल का निर्माण करते हैं उस उनमें जो कोलाइड कण होते हैं उनमें दोनों भाग पाया जाता है। इनमें एक द्रव स्नेही भाग भी होता है और एक द्रव विरोधी भाग भी होता है। और यहाँ पर यानी कि एक पोलर भाग भी होता है, ध्रुवीय भाग भी होता है और दूसरा अध्रुवीय भाग भी होता है। और इस तरह से ये जब इनकी सांद्रता एक सीमा सीएमसी कंसंट्रेशन से अधिक हो जाती है तो ये कोलाइड तंत्र का निर्माण करते हैं। तो आइए अब हम देखते हैं कि किस प्रकार से कोलाइड या मिसल का निर्माण होता है।